हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विस के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर फिर से। और लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ग्रुपिंग्स के बारे में पढ़ा था, GS-II पेपर जो Uttarakhand PCS का होना है, डेट आने ही वाली है और होपफुली आप सभी लोगों की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस ठीक चल रही होगी। आगे बढ़ते हैं हम लोग टॉपिक नंबर 19 में, पॉइंट नंबर 19 है पेपर 2 का जीएस का, effect of policies and politics of countries on the India's interests. और उसका दूसरा पार्ट है Indian diaspora, यानी कि आती हैं वे भारत के हितों, भारत विकसित तथा विकासशील देशों की नीतियों तथा राजनीति का प्रभाव और प्रवास। तो इसके संबंध में हमें क्या-क्या पढ़ना होगा इस वाले में रखकर उस पर छोटी सी चर्चा जरूरी है। तो इसमें हम देखेंगे effect of policies and politics of the world on India, यानी कि विश्व में जो भी नीतियाँ बनती हैं उसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ता है, डेवलप्ड कंट्रीज़ के द्वारा भी और डेवलपिंग कंट्रीज़ के द्वारा भी। तो आप जानते ही हैं कि भारत कई सारी संस्थानों के माध्यम से पूरे विश्व से जुड़ा हुआ है, ठीक है। लेकिन भारत को अभी भी हम एक डेवलपिंग नेशन के कैटेगरी में ही रखते हैं, ठीक है। डेवलप्ड कंट्रीज़ के जो मापदंड हैं उन तक पहुंचने के लिए अभी भी प्रयास जारी हैं। तो कुछ देश थोड़ा आगे नज़र आते हैं डेवलपिंग वाले, अ, कैटेगरी में, कुछ देश थोड़ा पीछे नज़र आते हैं और कुछ देश बहुत पीछे नज़र आते हैं। कलेक्टिवली इन सबको विकासशील देश कहा जा, कहा जा सकता है, ठीक है। तो इंडिया के लिए हम कह सकते हैं कि एक तेज़ी से विकास करने वाला क्या है, एक देश है, विकासशील प्रयास जारी है। तो कुछ बातें समझ लीजिए। तो हमें एक बात पता चलती है, वापस लौटते हैं कहाँ, 1947 में, और हमको पता चलता है कि भारत आज़ाद हुआ, लंबे समय तक एक कॉलोनियल पावर के अधीन रहा, यानी कि इंग्लैंड के अधीन रहा। भारत ही नहीं और भी कई सारे नेशंस थे जो उन दिनों आज़ाद हो रहे थे। जब वो लोग आज़ाद हुए तो उन्होंने अपने तरीके से अपने देश को आगे बढ़ाने का प्रयास किया। भारत भी उनमें से एक शामिल था। भारत ने अपना संविधान लिखा जिसमें काफ़ी टाइम लगा और 1950 में संविधान लागू हुआ। ऐसे ही साथ-साथ और भी कई देश अपने कार्यक्रम बना रहे थे। भारत ने अपना संविधान बनाया और संविधान को आधार मानकर, कुछ मूल्यों को भी आधार मानकर धीरे-धीरे ही सही विकास के पथ पर अग्रसर हुआ।
लेकिन हमें ये भी पता चलता है कि 1990 तक भारत के विकास करने की जो दर थी बहुत ही धीमी थी और भी कई सारी समस्याएँ भारत में मौजूद थी, गरीबी थी ही, अनएम्प्लॉयमेंट रेट काफ़ी ज़्यादा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत धीमी गति से हो रहा था। इस प्रकार की तमाम चीज़ें आपको 1990 तक दिखाई देती हैं। लेकिन 1990 के बाद भारत ही नहीं, विश्व के कई सारे देशों को एक अवसर मिलता है। उस प्रक्रिया का नाम है क्या? ग्लोबलाइजेशन, यानी कि वैश्वीकरण। तो वैश्वीकरण का इम्पैक्ट इतना डीप है कि इसके जो कह सकते हैं कि जो फायदे हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज को मिलने शुरू हुए और जिसने इस लाभ को कैश करवाया वो तेजी से कह सकते हैं कि विकास की राह पर आगे बढ़ा और भारत ने भी इस मौके को गंवाया नहीं और ग्लोबलाइजेशन में अपनी कह सकते हैं कि एक नई पहचान स्थापित करी है 1990 के बाद। तो देखते हैं कि no sorry no can deny, one can not deny the impact of the globalisation, ठीक है, वैश्वीकरण के प्रभाव से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता। Is clearly visible in the foreign policies of various developing nations, जिसकी झलक हमको कई सारे जो विकासशील देश हैं उनकी विदेश नीतियों में दिखाई भी देती है, ठीक है, including India, China as well. लेकिन आगे हम देखेंगे कि कैसे एक साथ आज़ाद हुए देशों में कुछ देश बहुत पिछड़ गए, साउथ एशिया के ही देश हैं जो पिछड़ गए, लेकिन भारत कह सकते हैं एक मिसाल बनता है, ठीक है। At present times one can say that these developing nations can not share the same economic growth that developing that developed countries have. अगर हम तुलना करें विकासशील देशों और विकसित देशों की, तो हम कह सकते हैं कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ का जो शेयर है वो डेवलपिंग कंट्रीज को नहीं मिल पाया। The developing countries after globalisation, यानी कि जब वैश्वीकरण हुआ और इन डेवलपिंग कंट्रीज ने अपनी संभावनाएँ विश्व के सामने रखी, जिसमें भारत भी शामिल था, तब जाके डेवलप्ड कंट्रीज का जो अटेंशन है वो भारत की तरफ डाइवर्ट होता है और उन्होंने क्या किया, इन्वेस्ट करना शुरू किया विकासशील देशों में इंक्लूडिंग इंडिया। और इसकी वजह से क्या होता है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती हैं ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज़ में। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए, जैसे कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब इंडिया ने इंडिया ने भी पॉलिसी में चेंज किया एलपीजी, यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। तो इस नीति से क्या हुआ है, अवसर खुले हैं, भारत को एक बहुत बड़ा बाजार मिला है, भारत ने दरवाजे खोल दिए विदेशी कंपनियों के लिए कि भारत में आओ, इन्वेस्ट करो, यहीं पर बनाओ। और इसकी वजह से क्या हुआ होगा, कई सारी कंपनीज इंडिया में आकर स्टैब्लिश हुई होंगी, भारत सरकार ने उनको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया होगा और जो लोग थे उनको प्राइवेट सेक्टर में ही सही नौकरियाँ मिलनी शुरू हुई और भारत तेज़ी से विकास करने वाली देशों की श्रेणी में इस प्रकार से आ जाता है। तो ये उस समय की बातें हो रही हैं। तो 1990 के बाद तो भारत की तस्वीर ही बदल गई, ठीक है।
अब इस वाले टॉपिक को समझने के लिए अगर हम आपसे कहें कि आपको क्या क्या पढ़ लेना चाहिए तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी होंगी। India's foreign policy toward China and Pakistan, इसको ज़रा ढंग से पढ़ेंगे आप कि भारत की जो चीन और पाकिस्तान के समक्ष ये कह सकते हैं कि प्रति जो विदेश नीति है उसको आपको समझना होगा। और चाइना वाले को तो ख़ास तौर पे आजकल आप देख ही सकते हैं कि किस प्रकार से ब्रिक्स की मीटिंग में, मैंने कल भी बात रिपीट करी थी, फिर बोल रहा हूँ, अगर आपने इन दिनों न्यूज़पेपर पढ़ लिया तो मान के चलिए कि आपको आंसर राइटिंग करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। बड़े अच्छे वर्ड्स होते हैं किसमें, न्यूज़पेपर्स में, खासतौर पे इंडियन एक्सप्रेस और हिंदू में। ठीक है, इसको देख सकते हैं। India stand on the ongoing Russian Ukraine crisis, रूस और यूक्रेन के बीच में लंबे समय से जो युद्ध चल रहा है उसमें भारत का क्या स्टैंड है, कैसे भारत एक इंपॉर्टेंट भूमिका निभा सकता है इस युद्ध को रुकवाने में। ठीक है, ये खबर अगर आपने इस खबर का पीछा किया होगा पिछले साल से लेकर अब तक, तो काफ़ी अच्छी समझ आपने डेवलप कर ली होगी कि रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध का असल कारण क्या है, भारत किस प्रकार से भूमिका निभा सकता है, क्या वाकई भारत भूमिका निभा सकता है भी या नहीं, या फिलहाल वो वेट एंड वॉच कर रहा है और एक छोटे भाई की भूमिका निभा सकता है या नहीं रसिया के साथ, इस प्रकार की चीज़ें। Why India is getting closer to the island nation lies in Pacific Ocean, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात समझने जैसी है इसमें कि जैसे जब भारत को संभावनाओं के बारे में पता चला कि विश्व का बाजार सिर्फ अमेरिका या यूरोप ही नहीं है, और भी कई सारे नेशन हैं, भारत भी एक जिम्मेदार जिम्मेदार देश बनने की कह सकते हैं कि सूची में शामिल हो सकता है यदि वो एक बड़े भाई की भूमिका निभाए। कहाँ? छोटे छोटे आइलैंड्स के साथ रिश्ते स्थापित करके। तो आपको पता ही होगा कि जैसे फीजी नाम का एक देश है पैसिफिक ओशन में, वहाँ पर वो इन्वेस्ट कर सकता है, वहाँ पर डेवलपमेंट कर सकता है। तो इन देशों में भी भारत की पैठ पिछले कुछ वर्षों में आपको दिखाई देती है। ठीक है, तो इस प्रकार से भारत ऐसे छोटे छोटे आइलैंड नेशंस के भी काफ़ी करीब आया है, जिसमें फीजी एक इंपॉर्टेंट है। समझ सकते हैं ना, पैसिफिक ओशन में कई सारे आइलैंड्स हैं, फीजी उनमें से एक है। और फीजी की अधिकतर जो रहने वाले लोग हैं उनका जो ओरिजिन है वो भारत से ही है। तो ये एक जो टाई क्रिएट हुआ है ना इस बीच, तो वो भी भारत की जो कह सकते हैं कि विश्व राजनीति में जो दखल है उसको एक नई राह प्रदान करता है। ठीक है, अच्छा, इसको आप समझ सकते हैं। जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भारत को मिली दिसंबर 2022 में। दिसंबर 2022 से लेकर नवंबर 30 2023 तक ये प्रेसिडेंसी भारत के पास थी। और उत्तराखंड में भी इसकी दो तीन बैठकें आयोजित होती हैं, भारत के अलग-अलग शहरों में इसका आयोजन होता है। ठीक है, तो जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का भारत में जो उसको चेयर मिली उसका क्या महत्व है, इसको आप भली भांति जानते ही होंगे। तो हो सके तो इस वाले पॉइंट को भी ज़रा अच्छी तरीके से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसका क्या महत्व है, किस प्रकार से इस जी ट्वेंटी का जो कंक्लूडिंग मीटिंग हुई थी मंडपम, जो इंडिया में बना, जो दिल्ली में है, वहाँ पर क्या परिणाम निकले इसके? तो आपको पता चलता है कि भारत की अध्यक्षता में यूरोपियन यूनियन तो इसमें खैर है, पहले से ही है, अफ्रीकन यूनियन को भी इसमें शामिल किया गया है। आप समझ रहे हैं ना कि किस तरीके से रीच बढ़ाई है भारत ने जी ट्वेंटी की। ओके, तो ये सारे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इंडिया ने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है समय समय पर, और अमेरिका जैसे शक्तिशाली देश को कह सकते हैं कि भारत की ओर देखने के लिए मजबूर किया है। ठीक है, अच्छा, चाइना और चाइना से लेकर भारत के संबंध हमेशा ही तल्ख रहे हैं। 2020 में जो आप जानते ही हैं कि किस प्रकार से मिलिट्री स्टैंड ऑफ जो बन चुका था, उसके बारे में हम कह सकते हैं कि अब जो ब्रिक्स की साइडलाइंस में जो बातचीत हुई चीन के राष्ट्रपति और भारत के प्रधानमंत्री के बीच में, तो हम कह सकते हैं कि आइस ब्रेक होने के आसार नज़र आ रहे हैं और फिर से वो उसी परिस्थितियों में पहुंचेगा जैसा कि 2020 से पहले था, यानी कि सीमाओं का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि कूटनीतिक जीत मानी जा रही है अखबारों में, ऐसा पढ़ने में ऐसा पता चलता है कि ये कूटनीतिक जीत है कि भारत ने फिर से कन्विंस किया है कि उन सीमाओं का उल्लंघन नहीं होना चाहिए जिस प्रकार से चीन ने उस समय किया था। ठीक, तो इस न्यूज़ को आप ज़रूर पढ़िएगा, इंडियन एक्सप्रेस में काफ़ी अच्छी कवरेज दी गई है इसको, इसका एडिटोरियल भी पढ़िएगा कल और परसों का। ठीक है, तो आपको एक बहुत ही अच्छा सा मतलब एक फ्रेमवर्क मिल जाएगा। और मैं मान के चल रहा हूँ कि क्या पता यहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है कि मौजूदा स्थिति में ना आए, कुछ पुरानी बातें पूछ ले इंडिया और चाइना के बीच में, तो आप प्लीज़ थोड़ा ध्यान देंगे इस बात पे। ओके, अच्छा, अब देखते हैं effect of policies and politics of developing nations on India. देखिए, भारत आज़ाद हुआ, हम बात कर रहे हैं साउथ एशिया की। साउथ एशिया में ही इंडिया भी आता है, पाकिस्तान भी आता है, अफगानिस्तान भी आता है, म्यांमार भी आता है, ऐसे कई सारे देश इसमें शामिल हैं जो लगभग एक साथ ही आगे पीछे आज़ाद हुए थे। तो in South Asia post colonial era, यानी कि जब सभी लोग आज़ाद हो रहे थे एक एक करके, created possibilities among the newly independent states, यानी कि देश, to start development on their own including India, and may seek support from western world whenever required. तो ये सारी कह सकते हैं कि संभावनाएं जो नए देश आज़ाद हुए थे उनके समक्ष थी। अब किस प्रकार से अपने देश को ये लोग आगे ले गए, इसकी पड़ताल करनी ज़रूरी है। और हमको ये पता चलता है कि इनमें से अधिकतर देश वो उपलब्धि हासिल नहीं कर पाए जो भारत ने हासिल करी है। This is something very important, how this is done, ये ऐसा हुआ क्यों? तो हमको बात ये पता चलती है कि ये जो देश थे, जैसे कि साउथ एशिया के, बड़े ही कह सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स इनका स्ट्रक्चर रहा होगा और इनमें से कई देश तो सिविल वॉर की चपेट में आ गए थे, गृह युद्ध की चपेट में आ गए। कई देशों में तो मिलिट्री रूल स्टैब्लिश हो गया, ठीक है। तो जहाँ पर मिलिट्री रूल स्टैब्लिश होता है वहाँ पर जनता के अधिकारों का हनन होता है, जनता उस मुखर रूप से अपनी बात नहीं रख सकती क्योंकि तानाशाह शासन हो जाता है। पाकिस्तान इसका उदाहरण आप देख ही रहे हैं, अफगानिस्तान का हाल आप देख ही रहे हैं, म्यांमार में अक्सर तख्ता पलट होता ही रहता है। मैं उन देशों की बात कर रहा हूँ। तो ये वे देश हैं जो अपनी आज़ादी के मूल्यों की रक्षा नहीं कर पाए। इनफैक्ट जिन लोगों के लिए आज़ादी जो शामिल हुए होंगे आज़ादी की लड़ाई में, वो उनको हासिल नहीं हो पाया, लेकिन भारत ने अपना एक नया मुकाम स्थापित किया है इन्हीं देशों के बीच में रहते हुए। तो this is some of the best examples set by India कि कैसे इसने लंबी राह चुनी डेमोक्रेसी की और धीरे धीरे ही सही, स्लोली बट श्योरली इसने डेमोक्रेसी को सस्टेन करके रखा और एक आज हम कह सकते हैं कि भारत एक बहुत ही मजबूत स्थिति में है। तो बाकी जितने भी देश हैं इन सबको भारत से सीखना चाहिए। तो मैं आपको एक कुछ चीज़ याद दिला दूं, कुछ साल पहले यूपीएससी में क्वेश्चन आया था कि अगर भारत को आज़ादी गांधी जी के नेतृत्व के बगैर मिली होती तो भारत की आज़ादी का स्वरूप क्या होता। आप चेक करिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है, कि उस आज़ादी का स्वरूप क्या होता अगर भारत की आज़ादी जो मिली हमको उसमें गांधी जी जैसे व्यक्ति का नेतृत्व नहीं होता तो। तो बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है। तो इसका आंसर अगर हम खोजने की कोशिश करें तो हमको पता चलता है कि भारत में जो गांधी जी का जो कंट्रीब्यूशन है वो स्पष्ट रूप से बिल्डिंग के रूप में दिखाई नहीं देता, मूल्यों के रूप में दिखाई देता है। जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा कि कई सारे देश सिविल वॉर की चपेट में आ गए थे, भारत शायद उन मूल्यों के कारण ही सिविल वॉर जैसी स्थिति से स्थिति भारत में नहीं बन पाई और भारत सिविल वॉर की चपेट में आने से बचा रहा। नेहरू जैसा गांधीवादी नेता प्रधानमंत्री बनता है। मैं फिलहाल उस चीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ कि किस प्रकार से कश्मीर वाला मामला वो यूएनओ में ले गए, उसकी बात नहीं कर रहे हैं। हम लोग बात कर रहे हैं कि किस प्रकार से इंडिया ने एक एग्जाम्पल सेट किया और कैसे भारत को सिविल वॉर की चपेट में आने से बचा लिया, इतने बड़े देश को यूनाइट करके रखा है ना। Integration of the princely state वाले आ, आ, क्या नाम है उनका, हमारे वल्लभ भाई पटेल जी, किस प्रकार से उन्होंने सभी देसी रियासतों का एकीकरण करके कितनी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई थी। तो इतने बड़े देश में जो इतना डाइवर्स है, वो किस प्रकार से डेमोक्रेसी सस्टेन कर गया, ये वाकई में एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। तो इन सब चीज़ों को पढ़ के मुझे वाला क्वेश्चन याद आ गया, इसलिए मैंने आपके सामने वो जिक्र किया है। ठीक है, but at the same time India emerges as one of the most stabilise economies due to various factors. तो जो मैं चर्चा कर रहा था वही फैक्टर्स हैं कि भारत मूल्यों पे काम करता है, ठीक है, और गांधीवादी सिद्धांत भी हम कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक लोगों को कुछ गलत करने से रोकते ही हैं, और यहाँ के जो राजनीतिज्ञ हैं वो भी उसी फ्रेमवर्क में रहकर ही नीति निर्धारण करते हैं। तो हमने Constitution को सर्वोपरि माना। पुरानी सरकारों से लेकर मौजूदा सरकार तक ने सर, संविधान को सबसे इंपॉर्टेंस दी, उसके विपरीत कुछ भी ऐसा नहीं होने दिया जिनकी, जिसकी, जिन मूल्यों की वजह से हमको आज़ादी मिली थी उसको बचाए रखने में संविधान ने भी बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई है। ठीक, तो ये सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं कि कैसे इंडिया साउथ एशिया देश में एक प्रकार से नई मिसाल पेश करता है। ठीक है, तो भारत ने तो इस प्रकार से विकास की राह पकड़ी, लेकिन एक और सफल देश है हमारा पड़ोसी जिसका नाम है चाइना। चीन ने भी अपने ज़रूर कुछ ऐसे मूल्यों पे रहकर काम किया होगा जिसके कारण वो भी एक सफलतम देशों में से एक है और भारत से काफ़ी आगे है कई मामलों में। एक तो उसका साइज़ काफ़ी बड़ा है और मैन्युफैक्चरिंग हब वो आज से नहीं बहुत पहले से ही बना हुआ है। लेकिन हमने इस बीच ये भी देखा इस चर्चा में कि कैसे जो यूरोपियन यूनियन है और यूएसए है, चाइना के साथ साथ भारत में भी संभावनाएं देख रहा है और भारत को भी क्या कह सकते हैं एक प्रकार से एक काउंटर पॉइज तैयार कर रहा है चाइना के विरुद्ध। ठीक है, तो ये भारत की जीत ही है। इतनी बड़ी आबादी वाला देश, आप समझ सकते हैं कि कितना, इतना मामला आसान नहीं है, फिर भी भारत में ये सारी चीज़ें स्टैब्लिश हो पाई। टॉपिक नंबर 19 का जो दूसरा टॉपिक है वो बात करता है Indian diaspora का, यानी कि विदेश में रह रहे भारतीय। विदेश में आप देख सकते हैं USA, Canada, UK, France, Austria, Poland, Australia, New Zealand, Japan और गल्फ कंट्रीज़ में कई सारे भारतीय रह रहे हैं और इन्होंने भी बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई है। ठीक है, तो आप NRI, PIO, overseas citizenship of India, इन सब चीज़ों से भली भांति परिचित होंगे। तो आप जब पढ़ना शुरू करेंगे ना किसी भी चीज़ को, तो एक चीज़ में पक्की होगी और वो ये कि जैसे ही आप पढ़ना शुरू करेंगे वैसे ही समझ में भी आना शुरू हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि पढ़ के समझ में नहीं आता, पढ़ के सारी बातें समझ में आ जाती हैं, बस पढ़ना पड़ेगा, यही शर्त है इस एग्ज़ाम की भी।
और सभी एग्जामों की यही शर्त होती है। तो कुछ दिन प्लीज़ अपने आप को ज़रा व्यवस्थित करिए और कंसंट्रेशन अपना बढ़ाइए। तो आप एनआरआई के बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है, पीआई और ओसीआई के बारे में पढ़ लेंगे। इन दोनों को मर्ज कर दिया गया था, ये बात आप जानते ही हैं, ठीक है। Significance of the Indian diaspora, यानी कि भारत से विदेशों में रह रहे जो भारतीय हैं उनका क्या महत्व है, इस चीज़, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको बात पता चलेगी कि ये बहुत सारा रेमिटेंस प्रोवाइड करते हैं भारत को, ठीक है। पैसे भेजते हैं काफ़ी। अमेरिका में रहने वाले जो इंडियंस हैं वो रह तो अमेरिका में रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दिल के कोने में भारत उनके बसा रहता है। यूरोप में भी यही है, ठीक है। तो ये जो मूल्य लेकर गए हैं यहाँ से बाहर, बाहर बसे लोग, वो एक सॉफ्ट कॉर्नर हमेशा अपने देश का लेकर रखते हैं और इसमें भी योगदान भारत की संस्कृति का ही है, ठीक है। तो एक चीज़ ये हो गई। टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप में भारत के लोगों ने काफ़ी योगदान दिया है। कई सारे साइंटिस्ट्स, कई सारे टेक्नोक्रेट्स आप देख सकते हैं आई I T I I am management के सेक्टर में अमेरिका में आपको दिखाई देंगे, यूरोप में आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो अगर Indian diaspora को मोटे तौर पे अगर हम दो पार्ट में बांट लें तो एक तो है हाईली एडवांस या टेक्निकली हाईली, एक तो वाला सेक्शन है, और एक है लेबर क्लास भी है जो बाहर जाकर, जैसे कि Dubai, Gulf countries, Saudi Arabia, वहाँ जाकर काम तलाशते हैं। तो वो वर्ग भी काफ़ी बड़ा है, वो भी रेमिटेंस भेजता है इंडिया को, ठीक है। तो इस तरीके से उनका भी योगदान आ, किसी भी प्रकार से कम नहीं आंका जा सकता। तो इसके बारे में भी आप एक रीडिंग मारेंगे ना, दो पेज में सारी बातें समझ में आ जाएंगी आपको, ठीक है। भारत के लोग भारत से बाहर कई देशों में मौजूद हैं तो अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। ऐसे में भारत के सरकार की भूमिका भी होनी चाहिए, भारत सरकार की। तो अभी देखते हैं कि किस प्रकार से इंडिया भारत से बाहर रहने वाले लोगों को किस प्रकार से कह सकते हैं कि कौन कौन सी सुविधाएं प्रदान कर रही है। Contribution of Indians at international level, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीयों का योगदान। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें पढ़ लेनी चाहिए, ठीक है। अब लास्ट में इसमें देख लेते हैं भारत सरकार की तरफ से इन प्रवासी भारतीयों के लिए क्या-क्या किया गया है। देखिए, प्रवासी भारतीय दिवस की शुरुआत करी गई सन 2003 से अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम से। मिनिस्ट्री ऑफ ओवर्स ओवरसीज होना चाहिए, S E A S, sorry, ministry of overseas Indian affairs का गठन हुआ 2004 में। प्रवासी भारतीय बीमा योजना की शुरुआत करी गई 2006 में।
नो इंडिया प्रोग्राम, इस पे हो सकता है क्वेश्चन आ जाए कि what do you mean by no India programme, यानी कि भारत को जानो कार्यक्रम। Started especially for the youth from India living in different part of the world to raise awareness of the various facets of Indian culture and the advancements the nation has made in various field. अर्थात भारत से बाहर रहने वाले जितने भी युवा हैं उनको किसी न किसी प्रकार से भारत के मूल्यों से जोड़ के रखना है, ठीक है, उनको बार-बार आमंत्रित करना है और जब वो भारत आएँ तो बार-बार आएँ, ऐसा भी उनको मतलब इस प्रकार से स्वागत करना है एनआरआईज और इस प्रकार के लोगों को, ठीक है, लोगों का। तो इस प्रकार से भारत सरकार भी इस बारे में पूरी तरीके से अवेयर है। ट्रेसिंग द रूट ये प्रोग्राम है, ये चलाया गया था ministry of overseas Indian affairs के द्वारा, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि भारतीय मूल्य भारत से बाहर भी देखे जा सकते हैं और कैसे उनको इंडिया से कनेक्ट करके रखा जा सके, इसलिए भी भर, भरसक प्रयास सरकार के जारी हैं। आप देखते नहीं जैसे कि मोदी जी जब जाते हैं अमेरिका में तो कितना भव्य स्वागत होता है उनका। तो वो जो मौजूदगी है भारतीयों की अमेरिका में, तो ये एक मैसेज जाता है अमेरिका के, अमेरिका की सरकार के पास कि देखो वो कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और क्या संभावनाएँ भारत दे सकता है अमेरिका जैसे मजबूत देश को, ठीक है। तो ये सारी बातें आप इस वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। अब इसका एक टॉपिक और रह गया है, अगले लेक्चर में हम उसको भी डिस्कस कर लेंगे। थैंक यू, पढ़ाई करते रहिए और बने रहिए स्टडी फॉर सिविल सर्विस के साथ। Thank you.